प्रेंड्स माइनम समीट रखेंग चलिए आज टेटिक श्टार्ट करते हैं सबसे पहले लॉंच इविंट्स जैसे कि इन्टेक्स ने अपना एक मॉबाइल इन्टेक्स एक्वा सीरिस का एक्वा एस यह लॉंच कर दिया आज की इस मोबाइल की स्पेसिटेशन की बात करऊ तो आपको इसका मैं फीचर जेगों फिंगर पिट्सेंसर और 4G-Olt जी हाँ डिटेल स्पेसिटेशन की बात करो तो का 720 प्रोशेसर में जाता है तीनी विरहम 16 ये पे इंटरनल स्ट्रोले स्टोरेज तेरा प्रस पाच का कैमरा बतीसे में एच के बैटरी एंड्रोइड 6.0 ये सथिस्ट्रेसिक एप्रिकेशन में जाते हैं और इस मुपल का प्राइज हो है 9500 होती है कुछ अदर प्राइज है इसके रेंज में आप शाओंबी का रेडिमी 3S या रेडिमी 3S प्राइज होती है अगले निवस के बात करो तो अर्कोस ने अपना एक टैबलेट लांच किया है इस टैबलेट की में फीचर से इसकी बड़ी स्क्रीन और इसका जो बैटरी और अभी इस टैबलेट की स्पेस 5Ghz का रॉक चिप करके चिपसेट आ जाया है उसका आर्के डबल द्री सिक्सेट यह सीप्यू यूज किया गया है और इसमें 2GB रैंग 64GB इंग शोलेज में जाते है अगर आपको एक्स्टरनल करना है तो 128GB रवा आप एक्स्टरनल में नभी से यूज कर लगते हैं पाच यूज का वेट जो यह बढ़ जाते है 1.17 kg का यह टैबलेट है बड़ा है वी टैबलेट है अगर आप मल्टी मेली आयल होबर जैसे कि वीडियो के आप बहुत देखते हो या गेमिंग खिलते तो उसके लिए आपके यह टैबलेट बहुत यह अच्छा उप्शन हो सकते है और इस टैबलेट का जो प्राइज है वो साड़े तेरा जरूप है जो कि इसके ऑफिशियल साइट में में देखता है अगली भी इसके बात करो तो शामी की तरफ से आ रही है शामी का जो फ्रेडवी 4 है वो चाइना की एक उफिशियल साइट टीना डॉट जो कि आपको इस पर इसका जो एक पिक्चर है वो लिख हुआ है इस इमेज में आपको दिख रहे कि डैक साइड में जो कैमरा है उसके नीचे पिंकर बिट सेंसर लिख रहे है और इस मोबिल के अगर जो लिख स्प्रेसिफिकेशन है इसके बात करू तो पाच इंज की फूल एजडी डि प्रोसेसर की भी बात चाहिए है यह भी यूज किया जा सकते है और जिसरे स्पेसिफिकेशन की बात करूं तो इस में आपको 3GB RAM 32GB इंटरनल स्टोरेज तेरा प्रस पाच का कैमरा मिल जाएगा 4000 mh की बैटरी एंडूइट 6.0 और फिंगर बिट सेंसर यह सेंसर मिल सकते है इसका प्राइज हो सकता है साथ से 8000 की बीजम हो सकता है बड़ चाइना में कब लांच होगा और इंडिया में कितनी जल्दी लांच होगा यह में देखना है अले बात अब यह नहीं उसकी बात करो तो भी शामी के तरब से जारी है यह शामी का जो M.I. Note 2 है उसका लांच ड स्पेसिफिकेशन बहुत अच्छा है स्पेसिफिकेशन के बात करो तो आपको dual edge मिल जाता है front में और back side में dual camera मिल जाएगा और जो front में आपको fingerprint sensor मिल जाएगा 5.7 इंच का dual curve edge वाला display हो सकता है और full metallic body के साथ आ सकता है यह mobile और इसकी full detail specification के बात करो तो यह 2K display के साथ आ सकत है और इसमें आपको 6GB RAM 128GB internal storage वाला एक variant हो सकता है और जो दूसरा variant हो सकता है वो 64GB internal storage और 6GB RAM यह दो variant में आ सकते है इसके बात स्पेसिफिकेशन के बात करो तो 5.7 इंच का OLED display मिल जाता है जो कि 2K display हो सकता है snapdragon का latest 821 processor यूज़ किया जा सकता है इसमें और android N 7.1 7.0 की भी उसकता है बैटरी पे अचीका से हो सकती है और dual camera यह इसकी main features हो सकते है बट अभी जल्दी launch होगा इस मंद में तभी पता चल जाएगा कि इसकी main specification क्या है जो पहले variant है 6GB RAM 64GB internal storage उसका price 25,000 हो सकता है और जो दूसरा variant है 6GB RAM 128GB internal storage उसका price 30,000 तक approximately इंडिया में हो सकता अगले उसकी बात करो जो कि last news है Sony की तरफ से हारी है Sony का Xperia series है उसने Sony ने अपने Xperia series के दो mobile के price है उसको drop किया है यह प्राइस को cut out हो दिकी सबसे पहले Sony Xperia dual X जिसका जो कि May मैने में launch हुआ था इसका price 48,000 था वो अभी 38,000 है 10,000 उसका price drop हो और जो दूसरा mobile Xperia Z5 जो कि October 2015 में launch हुआ था जिसका price 56,000 था उसमें 8,000 रुपीर price drop हो जो कि 48,000 में मिल रहा है अब डियो Xperia dual X के specification की बात करो Sony Xperia dual X की बात करो तो इसके specification में 5 इंच की full HD display मिल जाते है 3GB RAM 32GB internal storage 26 image की battery यह 26 image की battery 23 megapixel का layer camera 13 megapixel का front camera यहीं camera lover के लिए mobile है इतना खास specification तो नहीं मिलता है और जो दूसरा model है Xperia Z5 जो कि पहला 4K mobile था अगर डिस्प्ली की इसका main features की बात करो तो 4K recording दो सकता है यह mobile बट यह high range के price के mobile है अभी जाके इस Sony Xperia dual ने इस mobile का price drop के है तो भी मुझे नहीं लगता कि ज्यादा buyers buy करेंगे इस mobile अगर आपको हमारा यह tech news पसंद अजाओ तो प्रीज हमारे वीडियो को like और share करें और कुछ suggestion देना चाहते तो आप दे सकते हैं वीडियो की comment में और वीडियो के देखने के लिए धन्यावार आप सबी को है एपी कानेश चतुरती है टेक केर और बाबाई है